कई बार हम लोगों को अपनी daily life में इस प्रकार के sentence बोलना पड़ता है जैसे मुझे दवा खाना पड़ रहा है उसे जूट बोलना पड़ रहा है आपको इंतजार करना पड़ रहा है मुझे वहाँ जाना पड़ रहा है आपको अंग्रेजी बोलनी पड़ रही है तो क्या sentence को English में कैसे बोला जाता है अगर आप नहीं जानते हैं तो वीडियो में शुरू से हम तक बन रहे हैं इस प्रकार के sentence को हमें तब बोलना पड़ता है जब आप नहीं चाहते हुए भी किसी काम को करते हैं या फिर आप नहीं चाहा रहा है फिर भी वह काम आपको करना है तो इस प्रकार के sentence को English में कैसे बोलेंगे तो चलिए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सीखते हैं सबसे पहले हम लोग स्ट्रक्चर देखेंगे कि इस प्रकार के sentence क्ले हमें कौन से स्ट्रक्चर क्या हो सकता है तो सबसे पहले तो हमारा subject रहता है subject के बाद पिर यहां पर जो भी बचा रहेगा उसको लास्ट में हम लोग रिखेंगे यह structure हमारा है अब इस ही क्या यूज करके हम लोग सारे sentence को एक करके से से आपको समध्या लें हमारा पहला sentence दिया है मुझे दवा खाना पड़ रहा है मुझे मतलब आई आइक साथ क्या यूज होत तो यहां पर टेक लिख लिए अब क्या चीज खाना पड़ रहा है medicine तो यहां पर लिखेंगे medicine क्या हो गया medicine तो यह sentence मारा बन गया है मुझे दवा खाना पड़ रहा है तो इसका English हो जाएगा I am having to take medicine I am having to take medicine अगला है उसे जूट बोलना पड़ रहा है उसे मतलब ही एक कि बाद आपको लिखना है having to हम लिखेंगे having to फिर देखिए यहां पर जूट बोलने की बात होगी तो लिखेंगे टेल जूट बोलना क्या होता है टेल लाइक हो गया इसका पूरा English बन जाएगा he is having to take a life he is having to take a life आपको अगला दिया है आपको इंतजार करना पड़ रहा ह है आपको मतलब आप यू यूख साथ क्या यूज होगा और फिर आपको लिखना है having to लिखेंगे having to फिर उसके बाद आपको बर्व लिखना है बर्व हमारा दिया है इंतजार करना मतलब wait हम लिखेंगे wait बाकि इसमें कुछ है नहीं तो छोड़ देंगे आपको इंतजार करना पड़ रहा है इसका पूरा English में जाएगा you were having to wait you were having to wait अगला है मुझे वहां जाना पड़ रह होगा फिर आपको लिखना है having to लिखेंगे having to अब से आने की बात हो रही है तो लिखेंगे go अब वहां तो मेनिंग होती है देर तो इसका पूरा English हो जाएगा I am having to go there I am having to go there मुझे वहां जाना पड़ रहा है अगला है आपको अंग्डेजी बोलनी पड़ रही है तो इसक कमेंट करके बताइए